studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
तमिलनाडु के कर्नूल जिले के नीलगिरी जंगलों से चार बाघ शावकों की डेड बॉडी मिली है। संडे को फॉरेस्ट ऑफिसर्स के द्वारा पहले टाइगर कब की डेड बॉडी को डिस्कवर किया गया था, जिसके बाद सर्च ऑपरेशंस को इंटेंसिफाई कर दिया गया था। बाद में दो टाइगर कब की डेड बॉडी और मिली और एक बाघ शावक बहुत ही वीक स्टेट में मिला था, जिसके ट्रीटमेंट की कोशिश की गई, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो गई है। चौंकाने वाली बात यह है कि पिछले तीस दिनों में नीलगिरी के जंगलों में दस Tigers की डेथ हो चुकी है, जिसमें से चार अडल्ट टाइगर हैं और छह बाघ शावक हैं। इनकी मौत का कोई स्पेसिफिक रीज़न अभी तक हमें नहीं बताया गया है। इन चार बाघ शावकों की डेड बॉडी को भी पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है, जो कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली मैंडेटरी है। अब यहाँ पर फॉरेस्ट ऑफिशियल्स का कहना यह है कि इन बाघ शावकों को उनकी मदर के द्वारा लेफ्ट आउट कर दिया गया था, जिसकी वजह से स्टार्वेशन की वजह से इनकी डेथ हो गई है। लेकिन संरक्षणवादियों की तरफ से कुछ कंसर्न्स जाहिर किए गए हैं। उनका कहना यह है कि Tigers में ये जो अपने शावकों को छोड़ने का फिनोमिना है, ये बहुत कॉमन देखने के लिए नहीं मिलता। यदि शावक बहुत ज़्यादा कमज़ोर है या फिर बीमार है तो ही उनकी जो मदर होती है उनको लेफ्ट आउट कर देती है। एक फॉरेस्ट ऑफिशियल ने नाम ना लेने की शर्त पर यह भी कहा है कि एक पर्टिकुलर जो बाघ शावक था उसकी बॉडी सीवियरली डिहाइड्रेटेड थी, यानी उसकी बॉडी में पानी नहीं था। तो रिपोर्ट आने के बाद हमें पर्टिकुलर रीजंस यहाँ पे पता चलेंगे, बट यहाँ से कुछ मुद्दे हाईलाइट होते हैं। तमिलनाडु के अंदर पिछले कुछ सालों में जो ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है, इसके लगातार न्यूज़ हमें देखने को मिलते हैं। दो हज़ार बाईस में भी एलिफेंट और ह्यूमंस के कॉन्फ्लिक्ट के बहुत सारे न्यूज़ हमने यहाँ पर देखे थे। तो दरअसल इस न्यूज़ से आप wild life versus human coexistence का जो मुद्दा है इसको कवर कर सकते हैं। आइए पहले बात करते हैं नीलगिरी के बारे में। तो नीलगिरी के माउंटेन्स वेस्टर्न घाट के पास एस्टैब्लिश है और यहाँ पर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर इंडिया का सबसे बड़ा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया स्थित है। ये कर्नाटका, केरल और तमिलनाडु में फैला हुआ है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व की बायोडाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा एनरिच है। यहाँ के जो फॉरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा सघन है। इसीलिए जब फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के द्वारा उन टाइगर कब्स की मदर को रिलोकेट करने की कोशिश की जा रही है तो अभी तक हमें कोई साइन नहीं मिले हैं। अब यहाँ पर देखिए आपका मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और यहीं पर आपका मुदुमलाई टाइगर रिजर्व भी है। इस टाइगर रिजर्व को लेकर भी कुछ कंसर्न सामने आए हैं। आइए एक एक करके सारे मुद्दों को समझते हैं। सबसे पहले तो देखिए जो चार Tigers जो अडल्ट थे जिनकी डेथ अभी पिछले एक महीने में हुई है, उसमें से दो Tigers की डेथ जहर देकर की गई थी और इसके लिए एक फार्मर को भी अरेस्ट किया गया था। दरअसल फार्मर का कहना ये था कि टाइगर के द्वारा उसके जो डोमेस्टिक लाइव स्टॉक थे उनका शिकार किया गया था, तो उसने उनका एक बदला लिया था। तो यहाँ पर अगेन जो human and wildlife conflict है वो सामने निकल कर आता है। इससे पहले देखिए एलिफेंट और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट की वजह से तमिलनाडु सरकार ने 2022 में एक एक्सपर्ट पैनल को भी इस्टेब्लिश किया था, जिसकी रिपोर्ट जो है आने वाली है। सिर्फ इतना ही नहीं है, देखिए जब भी किसी प्रोटेक्टेड एरिया को नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व के रूप में डिक्लेयर कर दिया जाता है तो वहाँ पर जो लॉज हैं वो काफ़ी रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। तो जो ट्राइबल कम्युनिटी वहाँ पर पहले से रह रहे होते हैं उनको उन रिस्ट्रिक्टेड लॉज के साथ अपनी लाइफ को जो है मॉडिफाई करना रहता है, जिससे उनके जो लाइवलीहुड के बेसिकली साधन होते हैं, जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस हो सकते थे या बाकी चीज़ें हो सकती थी, वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होते हैं। इसीलिए देखिए जो मुदुमलाई हमारा टाइगर रिजर्व था उसके कोर एरिया में रहने वाली जो चेट्टी कम्युनिटी है वो पिछले तीस सालों से डिमांड कर रहे हैं कि हमें यहाँ से रिलोकेट कर दिया जाए, लेकिन अभी तक कुछ खास जो डेवलपमेंट हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। तो इस टॉपिक से अपने एग्जाम के लिए आप प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में पढ़ सकते हैं और नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ सकते हैं। मीन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ह्यूमन एंड वाइल्ड लाइफ का coexistence, human and wildlife का कॉन्फ्लिक्ट एंड साथ में जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ के इश्यूज हैं उनको आप कवर कर सकते हैं। यहाँ पे ये वाला वीडियो एंड होता है, बट जाने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ देना चाहती हूँ। studyiq का P two I batch twenty second September से स्टार्ट हो रहा है शाम को छः बजे से। इस बैच में एडमिशन लेने के लिए आप यूज़ कीजिएगा फैकल्टी कोड प्राची लाई, आपको मैक्सिमम फी डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you so much everyone. And साथ ही इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल UPSC विद प्राची पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।